इनका opposite word kya hota hai या इनका एंटोनिम क्या होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। इनका मतलब होता है अंदर या किसी चीज़ में, तो इनका ऑपोजिट हो सकता है out यानी कि बाहर। तो जैसे कि आप कह सकते हैं He was going in यानी कि वह अंदर जा रहा था, तो इसका उल्टा आप क्या कहेंगे, He was going out यानी कि वो बाहर जा रहा था। या फिर आप कह सकते हैं You should not go in today यानी कि आज आपको अंदर नहीं जाना चाहिए, तो इसका उल्टा आप कहेंगे You should not go out today यानी कि आज आपको बाहर नहीं जाना चाहिए। तो जैसे hindi में अंदर का उल्टा बाहर होता है, वैसे ही English में In ka ulta या opposite word होता है out.
अब आप ऐसे ही किसी भी word का मतलब hindi और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस word का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें।